हेलो दोस्तों, Urban Healthy Cooking में आपका स्वागत है। आज हम दलिया से एक स्वादिष्ट डोडा बर्फी बनाएंगे, जिसे आप घर पर बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। यहाँ पर हमने वन बाउल दलिया लिया है, ये डेढ़ सौ ग्राम के करीब है। वन बाउल ही चीनी ली है, हाफ बाउल घी लिया है, वन टीस्पून खाने वाला गोंद लिया है, हाफ टी स्पून कुटी हुई इलायची ली है, वन टीस्पून हमने कोको पाउडर लिया है, वन पिंच फूड कलर लिया है, ये रे-, रेड फूड कलर है। ये मिल्क पाउडर लिया हुआ है, ये हमने दस रुपये वाला मिल्क पाउडर डाला है। इतने में आप इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं या स्किप भी कर सकते हैं। वन से टू स्पून हमने दही लिया है और one litre full fat cream दूध लिया है। दूध को गर्म कर लिया था। यहाँ पर हमने एक भारी तले वाली कढ़ाई ली है। आप लोहे की या नॉन स्टिक कढ़ाई में किसी में भी बना सकते हैं। यहाँ पर हमने टू टीस्पून घी डाला है और इसमें गोंद डाल दिया है। इसे लो टू मीडियम पर फ्राई करना है, इसे हाई पर फ्राई नहीं करना है। अगर इसे तेज़ फ्राई करेंगे तो ये जल जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है और इसे हमने एक प्लेट में निकाल लिया है और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दिया है। यहाँ पर हमने जो दलिया लिया था इसे अच्छे से साफ़ कर लें और फिर इसे रोस्ट कर लें। इसे आप हल्के घी में या ड्राई रोस्ट भी कर सकते हैं। इसे ज़्यादा भूनना नहीं है, हल्का गोल्डन कलर आने तक भूनना है। इसमें हमने जो वन लीटर दूध लिया था वो मिला दिया है। यहाँ पर आप बॉयल आने के बाद इसमें दही और चीनी भी डाल सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ बाद में डाला है। अगर आपका दलिया किसी वजह से जल जाता है तो आप इसे चाय वाली छलनी के सहायता से ऊपर से हटा दें। बॉयल आने लगा है और इसे बीच-बीच में चलाते रहें। दलिया बहुत ही पौष्टिक होता है। इसमें हमने टू टीस्पून घी डाला है और इसे अच्छे से मिला लिया है। दलिया में फाइबर मैग्नीशियम पाया जाता है। इसे आप चारों तरफ से अच्छे से चलाते रहें। अब यहाँ पर हमने वन से टू टीस्पून दही डाला है। दही से हमें इसका एक हल्का सा रवा बनाना है, ज़्यादा दूध को फाड़ना नहीं है, बस हल्का हल्का इसका रवा सा दूध का बन जाए। दलिया में काफ़ी ग्लूटेन पाया जाता है, इसलिए काफ़ी जल्दी ये थिक हो जाता है।
आप इसे अच्छे से पका लें। इसका जो दाना है वो अच्छे से पक जाना चाहिए। आप हाथ से या उंगली की सहायता से दबा कर देखें तो ये अच्छे से मेल्ट होने लगे। इसमें हल्का सा दूध का रवा बन गया है। यहाँ हमने ज़्यादा नहीं फाड़ा है। यहाँ पर हमने चीनी को मिला दिया है। अगर आपका दलिया हल्का सा भी टाइट होगा या कच्चा होगा तो चीनी के मेल्ट होने पर यह काफ़ी पतला हो जाता है, उसकी मदद से ये बन जाएगा। आप इसे अगर जल्दी बनाना चाहते हैं तो आप दलिया और दूध को कुकर में एक दो विसल आने तक पका लें। उसके बाद इसे आप कढ़ाई में गाढ़ा कर लें। इसे बीच बीच में अच्छे से चलाते रहें। यहाँ पर हमने टू टीस्पून मिल्क पाउडर डाला है। या इसे आप स्किप भी कर सकते हैं। मिल्क पाउडर डालने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसे आप दूध में मेल्ट करके भी डाल सकते हैं। इसे अच्छे से मिला लें और इसे चलाते रहें। यहाँ पर हमने जो गोंद फ्राई किया था उसे चम्मच की सहायता से मैश कर लिया है और इसे भी मिला दिया है। गोंद में प्रोटीन, फाइबर, विटामिन और एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं और इससे एक अच्छा टेस्ट आता है। अगर आप गोंद नहीं डालना चाहते हैं तो इसे भी स्किप कर सकते हैं। सिर्फ आप दूध, दलिया और कोको पाउडर से इसे बना सकते हैं। यहाँ पर हमने कोको पाउडर जो लिया है इसे दूध में या आप पानी में अच्छे से मेल्ट कर लें। अगर आप इसे डायरेक्ट डालेंगे तो गांठें भी बन सकती हैं। इस वन पिंच जो हमने फूड कलर लिया था उसे भी मिला लिया है। आप चाहें तो फूड कलर स्किप कर सकते हैं, पर हलवाई वाले लोग जो होते हैं वो फूड कलर डालते हैं, इससे मिठाई का कलर बहुत अच्छा आता है। यहाँ पर हमने थोड़ा-थोड़ा करके कोको पाउडर डाला है, यहाँ एक साथ नहीं डाला है और इसे अच्छे से मिला लें। कोको पाउडर में प्रोटीन, फाइबर, पोटेशियम, जिंक पाया जाता है। इसे हमने दो से तीन बार में मिला लिया है। अगर आप दलिया और दूध ज़्यादा ले रहे हैं तो आप कोको पाउडर की मात्रा बढ़ा दें या आप कलर आने तक इसे मिला लें। अगर आप लोहे की कढ़ाई में बनाएंगे तो कलर जल्दी आता है। हमने यहाँ पर टू टीस्पून घी और डाला है और इसे अच्छे से मिला लिया है। कोको पाउडर से कलर काफ़ी अच्छा आ गया है।
और इसे अच्छे से मिला लें। ये कढ़ाई में अब चिपकने लगी है। इसे आप नीचे से चारों तरफ से चलाते हुए अच्छे से मिला लें। यहाँ टू टीस्पून घी और डाला है। आप चाहें तो यहाँ घी कम डाल सकते हैं या ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और चीनी के जगह आप यहाँ गुड़ या शुगर फ्री भी मिला सकते हैं। यहाँ पर हमने इलायची पाउडर डाल दिया है। ये काफ़ी गाढ़ी हो गई है। इसे अच्छे से मिला लें। डोडा बर्फ़ी लगभग बनकर तैयार है। इसे आप एक प्लेट में थोड़ा सा निकाल लें और हल्का सा गोला इसका बनाकर देखें। इसका गोला बन रहा है और ये चिपक नहीं रही है। डोडा बर्फ़ी बनकर तैयार है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और हेल्दी भी होती है। एक हमने प्लेट ली है, उसमें हल्का सा घी लगा लिया है और इसमें इसे डाल लिया है। अगर आपकी मिठाई में घी ज़्यादा हो तो इसे आप निकाल भी सकते हैं, क्योंकि ये घी कम एब्जॉर्ब करती है। इसे हमने एक प्लेट में निकाल लिया है और इसमें अपने मनपसंद के ड्राई फ्रूट डाल दिए हैं। और इसे चार से पाँच घंटे के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ दें। आपको इसे फ्रिज में नहीं रखना है। अगर आप इसे अभी फ्रिज में रखेंगे तो इसका जो दाना है वो टाइट हो जाएगा और ये खाने में अच्छी नहीं लगेगी। चार से पाँच घंटे हो चुके हैं। इसे आप अपने मनचाहे आकार में काट लें। इस मिठाई को जो भी खाएगा तो वह पता नहीं कर पाएगा कि ये दलिया से बनी हुई है। इसे हमने नाइफ़ की सहायता से निकाल लिया है। ये बहुत आसानी से निकल आती है और सारे पीसों को एक प्लेट में निकाल लिया है। ये काफ़ी रवादार और सॉफ्ट बनी हुई है। ये खाने में मुंह में घुल जाती है और काफ़ी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इस तरह आप सारी मिठाई को निकाल कर रख लें और इसे आप एक हफ्ते तक बाहर रख कर खा सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे ट्राई ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में बताएं ये कैसी बनी है। प्लीज़ इसे व्हाट्सएप की बजाय आप यूट्यूब पर ही कमेंट करके बताएं ये कैसी बनी है और इसे ट्राई ज़रूर करें। Thank you.